दुनिया के हर सबसे खतरनाक railway ब्रिज, जिन पर अच्छे अच्छे ड्राइवरों के पसीने छूट जाते हैं। नंबर आठ, White Pass and Yukon route bridge America और कनाडा को जोड़ने वाला एक ऐतिहासिक railway पुल है। ये पुल अलास्का की बर्फीली पहाड़ियों और गहरी घाटियों के ऊपर बना हुआ है। इसे एक हज़ार नौ सौ अंठानवे में बनाया गया था और यह लगभग 900 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ की ट्रेनें सक्रिय पटरियों पर चलती हैं और नीचे झांकने पर सिर्फ गहरी खाइयाँ और चट्टानें नजर आती हैं। इस रूट पर सफर करते समय ऐसा लगता है जैसे आप मौत के साथ खेल रहे हैं। ट्रेन के यात्रियों को न केवल खतरनाक मोड़ों से गुजरना पड़ता है, बल्कि ठंडी हवाएं और बर्फ भी डराने का काम करती हैं। लेकिन इसकी खूबसूरती इतनी शानदार है कि हर साल लाखों पर्यटक इस रोमांचक सफर का आनंद लेने आते हैं। नंबर सात, George Town loop rail road, Colorado. America की कोलोराडो में स्थित George Town loop rail road एक अद्भुत इंजीनियरिंग का नमूना है। अठारह सौ चौरासी में बना यह पुल करीब छियानवे फीट ऊंचा और बेहद सकरा है। यहाँ ट्रेन पहाड़ों के बीच जटिल घुमावदार पटरियों पर चलती हैं, जो यात्रियों को रोमांच और डर का अनोखा एहसास कराती हैं। इस पुल की सबसे खतरनाक बात यह है कि ट्रेन बेहद धीमी रफ्तार से चलती है और नीचे देखने पर गहरी घाटियां दिखाई देती हैं। बारिश या बर्फबारी के दौरान यहाँ यात्रा करना और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। नंबर छः, Kuranda scenic railway bridge. Kuranda scenic railway bridge Australia के क्वींसलैंड में स्थित है। इसे एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे में बनाया गया था और यह पहाड़ों, जंगलों और झरनों के बीच से गुजरता है। पुल की ऊंचाई लगभग 328 फीट है और इसे खड़ी चट्टानों पर बनाया गया है। इस रेल मार्ग पर यात्रा करते हुए एक तरफ हरे भरे जंगल और दूसरी तरफ गहरी खाई दिखाई देती है। यहाँ की खतरनाक मोड़ों और तेज हवाओं के कारण यात्रियों को हमेशा सतर्क रहना पड़ता है। हालांकि प्राकृतिक खूबसूरती इसे एक यादगार सफर बनाती है। नंबर पाँच, एलास नोवस ट्रेन। एलास का मतलब होता है बादलों की ट्रेन। यह railway पुल अर्जेंटीना के एंडीज पर्वत श्रृंखला में स्थित है और यह समुद्र तल से तेरह हजार आठ सौ पचास फीट की ऊंचाई पर बनाया गया है। ये पुल इतना ऊंचा है कि ऐसा लगता है जैसे ट्रेन बादलों के बीच से होकर गुजर रही हो, लेकिन ये ऊंचाई इसे खतरनाक बनाती है। तेज हवाओं और खतरनाक पटरियों के कारण यहाँ सफर करना दिल दहला देने वाला अनुभव हो सकता है। खास बात यह है कि इस रूट पर कई बार ट्रेनें धीमी हो जाती हैं ताकि यात्री प्राकृतिक नज़ारों का आनंद ले सके। नंबर चार, डेथ railway bridge. थाईलैंड का डेथ railway ब्रिज अपने नाम के मुताबिक ही डरावना है। इसे द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापानी सेना ने कैदियों से बनवाया था। इसे बनाते इस वक्त करीब एक लाख लोगों की मौत हो गई थी, इसीलिए इसे railway कहते हैं। ये पुल खतरनाक घाटियों और जंगलों से गुजरता है। इसकी पटरियां लकड़ी की हैं जो समय के साथ साथ कमज़ोर हो चुकी हैं। जब ट्रेन इस पुल से गुजरती है तो पटरियों की चरमराने की आवाज़ सुनाई देती है। नंबर तीन, लैंड वॉशर वायडक्ट।
स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड का लैंड वायडक्ट दुनिया के सबसे खूबसूरत और खतरनाक railway पुलों में से एक है। यह पुल 216 फीट ऊंचा और 550 फीट लंबा है, जो एक सुरंग से जुड़ा हुआ है। ट्रेन यहाँ पत्थर के खंभों पर बनी पटरियों पर चलती है। इस पुल की सबसे खास बात यह है कि ये एक सीधी खड़ी चट्टानों पर बना हुआ है। जब ट्रेन यहाँ से गुजरती है तो नीचे बहती नदियाँ और बर्फीले पहाड़ों का दृश्य देखने लायक होता है। नंबर दो, डेविल्स नोज railway, जो यह railway track एक खड़ी चट्टान पर बना है, जो करीब 9000 फीट की ऊंचाई पर है। यहाँ ट्रेन को जिग जैंग में चलाना पड़ता है ताकि वह इस खतरनाक इलाके को पार कर सके। बारिश और फिसलन के कारण ये जगह और भी ज़्यादा खतरनाक हो जाती है। यहाँ एक छोटी सी गलती का मतलब सीधा हजारों फीट गहरी खाई में गिरना है। नंबर एक, गोटिक वियाडक्ट म्यांमार। म्यांमार में बना यह रेल ब्रिज करीब 100 साल पुराना है और इसे ब्रिटिश शासन के द्वारा बनाया गया था। ये पुल करीब छह सौ सत्तासी मीटर लंबा और 102 मीटर ऊंचा है, जो दुनिया के सबसे ऊंचे रेल पुलों में गिना जाता है। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।